मौनसुन की पहली ही बारिश ने देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में गहर मचाना शुरू कर दिया है बुधवार की रात तकरीबन 11 बचे मलाड वेस्ट के मालवनी अलाके में एक चार मंजिला इमारत ताश के पत्तों के तर रठे गई इमारत हादसे में 11 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है जिसमें 8 बच्चे शामिल बताये जा रहे हैं फिलहाल इस हादसे में कई लोगों को सुरक्षित भी बाहर निकाला गया है सभी घायलों को नजदी की अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक दिन भर हुई बारिश के कारण एक चार मनजिला इमारत तीन मनजिला इमारत पर गिर गई जिसके बाद यह हादसा हुआ फायर बिगट के टीम और इस्थानिय पुलिस रहत और बचाफकार में मुस्तैदी के साथ लगी हुई है फसे हुए लोगों को इस्थानिय निवासियों बीमसी पुलिस और फायर बिगट की मदद से बाहर निकालने का काम शुरू है मुंबई जोन 11 के डीसीपी विशार ठाकुर ने बताया कि हादसे में महिलावा बच्चों समेत तकरीबन 18 लोगों को बचा लिया गया है उन्हें दूसरे नजदिक की अस्पतालों में शिफ्ट किया गया है मलबे में और भी लोगों की दबे होने की आशंका जताई जा रही है लोगों को बचाने के लिए यहां दमकल विभाग के टीम रात से ही रेस्क्यू आपरेशन में चुटी हुई है BMC ने बताया कि मुंबई के मलाड वेस्ट के न्यू कलेक्टर कमपाउंड में एक रिहाईशी धाचे के ढहने से 11 लोगों की दुरभाग पून मौत हुई है जबकि कई लोग खायल भी हैं वहीं आसपास की तीन इमारतों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला गया है यह बताया जा रहा है कि यह इमारतें भी खस्ता हाल थी और यहां भी कभी भी दुरगटना घट सकती थी ग्यारा बज़े से करीक दस किनट पहले का आथसा है जो मतम लोगों तक पोछा और ग्यारा बज़े तक मालूम पड़ा लोगों को और इसकी आवाद से ही मालूम पड़ जाता जो घर के अंदर थे वो दर से भार आगी है तो इसा महल ता है जिसे कोई आंदी तूफान में नहीं हुआ अईसा ऐसी आवास इसकी धे यह चार माले का घर था जिन में से नीचे वाले में डोग डोग रहते ते और दिच वाले में करीब 5 लोग रहते और ऊपर वाले में भी मौनसून की पहली बारिश नहीं बारिश के बारिश की बारिश की चेतावनी जारी की है ऐसे में अगर हाई टाइट और बारिश तुनों एक साथ आते हैं तो शेहर के लिए मुश्किलें बढ़ना तैमाना जा रहा है